आप सबको नमसकार सर्व प्रथम इस धरा को नमन करती हूँ आमबेकर जी और यहां उपस्ते तमाम लोगों ने मेरा नाम चुना मैं ये सोच सोच कर अभी बूथ हूँ मैं किस्मत वाली हूँ कि आप लोगों के समक्ष हूँ आप लोगों के सामने हूँ और अपने दिल की बात कह पा रही हूँ, वैसे तो बीच में वो स्क्रीन की छाया होती है, वो पर्दा होता है, आज वो पर्दा भी हट गया है, तो और ज्यादा प्रसंद हूँ कि आपकी आँखों में आँखे डाल कर सच कह पाऊंगे. मैंने पूछा मुझे क्या कहना है, तो मुझे कहा गया बस कह दो, तो मैंने कहा कोई विशय है, तो कि जो आप चुन लो वो विशय है, तो मैंने चुन लिया, वा सुधा का कल्यान, मैंने चुन लिया कि इस धरा का कल्यान, विशय अगर ये है, तो कोई विचार धारा ले आए चांद ले आए, सूरज ले आए अगर देश प्रेम सर्वो परी है तो फिर सब कुबूल है सब चल जाएगा कोई विशय चल जाएगा कोई समाद चल जाएगा कोई धर्म चल जाएगा कोई पंथ चल जाएगा कोई लिंग चल जाएगा अगर देश प्रेम है तो सब चल जाएगा और ये मैंने कही और नहीं इसी जमीन पर हिंदुस्तान में भारत में हर आखों में देखा है उसे महसूस किया है और वही काम मैं स्क्रीन पर भी करने की कोशिश करती हूँ लोग कहते हैं आप आप कहते वक्त सोचती नहीं है तो मैं कहती हूँ सोचती हूँ इसलिए कह पाती हूँ और सोचती ये हूँ कि अगर आज मैं रुक गई तो फिर मेरे बच्चे रुक जाएंगे मेरे बच्चों के बच्चे रुक जाएंगे तो जो घलत है कहदो और जो सच है फक्र से कहदो कि यह सच है और यही मेरी कोशश भी रहती है और इतना प्यार इतना प्रेम मुझे मिलता है कि फिर मुझे पलटकर देखने की जरूरत नहीं पड़ती है और यह आप लोगों का सम्मान है आज जिस कारिक्रम में मैं उपस्तित मुझे याद है स्कूल में जब छोटी थी पांचवी कक्षा में रही हूंगी तो हिंदी की मेरी बड़ी स्ट्रिक्सी टीचर थी तो उन्होंने देवरिशी नारद जी के बारे में एक कहानी मुझे सुनाई बच्चों को सुनाई और वो कहानी मैं चाहती हूं कि आपके भी रखूँ तो नारद जी तो आज तो क्या वाइफाई है क्या 5G है क्या 4G है नारद जी ने तो उसका इस्तमाल बहुत पहले ही कर लिया था कि प्लेन व्लेन की जरूरत नहीं थी वो टेलिपोर्ट करते थे तीनों लोकों में जाकर अपनी बात कहते थे तो कहानी ये शुरू होती है कि नारद मुनी अपने अंदाज में स्वर्ग लोक में गूम रहे हैं